हेलो भाइयों, स्वागत है आपका न्यू वीडियो में SSC GD के लिए। मैं इस वीडियो में आपको चौवालीस बटालियन SSB narkatiyaganj के बारे में बताऊंगा। SSB West Champaran में जो है, ठीक है, कैसे जाना है, क्या है उसका ग्राउंड, उसके बारे में मैं आपको फुल जानकारी दूंगा। वहाँ के मतलब रोड, रोड कैसा है, कि ग्राउंड पे दौड़ाता है, क्या है, फुल जानकारी मैं आपको इस वीडियो में दूंगा। तो पहले चलिए मैं वीडियो शुरू करता हूँ। पहले ये बता देता हूँ कि कौन से ट्रेन से आप जाइएगा तो सबसे बेस्ट रहेगा, ठीक है। देखिए आप बिहार से हैं इसलिए आपका narkatiyaganj दिया है, ठीक है। देखिए सबसे बेस्ट ट्रेन जो narkatiyaganj जाएगा, पटना नहीं पाटलिपुत्रा से आपको मिलेगा, डायरेक्ट narkatiyaganj जाएगा, जो सांझ के पाँच बजे है और बारह बजे तक आपको narkatiyaganj में छोड़ देगा। मतलब नाइन्टी परसेंट लड़का इसी को पकड़ के narkatiyaganj जाते हैं फिजिकल देने, ठीक है। जीडी का का भी फिजिकल हो, एसएसबी कैंप इसी से जाते हैं। आप पटना से बस भी पकड़ सकते हैं, narkatiyaganj बस भी जाता है। और मान लीजिए कि आपका थोड़ा लग रहा है कि नहीं बारह बजे पहुंचेंगे, आराम कब करेंगे, चार बजे रिपोर्टिंग टाइम, अगर ऐसा लग रहा है तो मैं दूसरा ऑप्शन बताता हूँ, आप वैसे कर लीजिए। देखिए अगर आपको पाटलिपुत्रा से उसमें जाने में टाइम ज़्यादा दिख रहा है तो आप एक काम करिए, आप किसी भी गाड़ी से पहले मुजफ्फरपुर आ जाइए और मुजफ्फरपुर से narkatiyaganj के लिए आपको बहुत सारी ट्रेनें मिल जाएगी, ठीक है। अपने अनुसार आप उस ट्रेन को पकड़ सकते हैं। जैसे अगर देखिए तो मेमो पैसेंजर ट्रेन जाती है, पाँच घंटा का समय लगाती है। मान लीजिए ये ट्रेन है जो मुजफ्फरपुर से तीन बजे शाम को जाएगी, आठ बजे रात को पहुंचा देगी। आप इसको पकड़ सकते हैं, आठ बजे शाम को पहुंच जाइएगा, आराम भी कर लीजिएगा, खाना भी खा लीजिएगा आराम से, कोई दिक्कत नहीं होगी। इस तरह से आप मुजफ्फरपुर जाइएगा तो आपको अच्छा खासा ट्रेन मिल जाएगा, ठीक है, आपको वहाँ तक जाने के लिए, ठीक है। ये भी एक ट्रेन है जो बारह बजे जाती है, शाम को पाँच बजे छोड़ देगी, टाइम पे छोड़ देगी। अगर आपका एक दिन पहले आप पहुँच जाइएगा पाँच शाम को और सुबह में अपना फिजिकल दे लीजिएगा, तो जाने के लिए ये बेस्ट रहेगा। या तो आप बस पकड़ लीजिए पटना से, नहीं तो इंटरसिटी पकड़ लीजिए। नाइन्टी परसेंट बच्चे वही करते हैं, इंटरसिटी पकड़ते हैं पटना से जो जाते हैं। और नहीं तो आप सिंपल रास्ता मुजफ्फरपुर आइए और वहाँ से आप ये पैसेंजर ट्रेन पकड़ सकते हैं। आपको टोटल सात घंटा जाने में लग सक-, लगेगा, ठीक है। तो चलिए मैं आगे वीडियो में बताता हूँ। आपको जो अच्छा लगे आप narkatiyaganj जंक्शन पे पहुँच जाइएगा, वहाँ से पटना से बस से जिससे भी पहुँचिएगा। यहाँ से आप जाइएगा, ऑटो बीस रुपया लेगा, आपको SSB narkatiyaganj के सेंटर पे छोड़ देगा, ठीक है। बीस रुपये लेता है, कोई कोई पंद्रह रुपये भी लेता है, लेकिन बीस रुपया लगभग आपको लेगा सब, थोड़ा भाड़ा ज़्यादा ही लेता है जो बच्चे नहीं आते हैं उससे, ठीक है। तो बीस रुपया भाड़ा लेगा, आपको narkatiyaganj के सीधे सेंटर पे आपको छोड़ देगा, ठीक है। तो आप वहाँ पहुँच जाइएगा। अब देखिए रहने और खाने का कोई टेंशन नहीं है, सेंटर के मेन गेट के पास ही आपको होटल मिल जाएगी जो अच्छा खाना खिलाएगी। साठ रुपया लेकर आपको भरपेट खाना खिला देगी, रोटी चावल जो भी खाना हो, ठीक है, आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है खाने का। रहने का वहाँ पे आप जाइएगा, आपको जाते ही कम से कम दो चार लोग मिल जाएंगे जो आपको रूम देने के लिए बोलेंगे कि रूम ले लीजिए, रूम ले लीजिए, ठीक है। तो रहने का भी टेंशन नहीं है, वहीं पे रूम मिल जाता है आपको, उसी सौ मीटर के लगभग में आपको रूम मिल जाएगा। सौ रुपया लेता है सब पर डे के हिसाब से, कहीं भी सेंटर पर जाइए सौ रुपया लेता है आपको रहने के लिए, कोई दिक्कत नहीं होगा। अब सबसे बड़ा सवाल है वहाँ पे कि रोड कैसा है। तो देखिए क्या है कि वहाँ पहला नंबर रोड पे नहीं दौड़ाएगा, ठीक है, पहला नंबर वहाँ पे रोड पे नहीं दौड़ाएगा, ग्राउंड है। तो अब देखिए ग्राउंड है तो कितना सौ मीटर का ग्राउंड है, क्या चक्कर मरवाता है, तो देखिए 7 चक्कर तो फुल मरवाएगा, ठीक है, और आधा चक्कर आठवें चक्कर में कुछ और जाना पड़ता है, डेढ़ सौ दो सौ मीटर और जाना पड़ता है। आप मान के चलिए कि 7.5 चक्कर आपको वहाँ पे 5 किलोमीटर में लगाना है। अब आता है क्वेश्चन कि क्या टोकन देता है, तो भैया नहीं, आपको टोकन नहीं देगा। वहाँ पे 40 लड़कों का बैच बनाएगा, दौड़ाएगा, 4 जगह पे लिखने वाले होते हैं, कांस्टेबल वहाँ पे रहते हैं, वो लिखते हैं, चेस्ट नंबर के अनुसार लिखते हैं कि आपका कितने राउंड हुआ, ठीक है। तो आप ये मत सोचिए कि हम कट मार के 6 राउंड दौड़ के बोल देंगे कि नहीं हम 7 दौड़े, वैसा कुछ सिस्टम नहीं है। वहाँ पे होते हैं कांस्टेबल, सेना के जो जवान होते हैं वो होते हैं, वो लिखते रहते हैं आपका चेस्ट नंबर, वो कॉलम बनाए हुए रहते हैं। आप जितने राउंड मारिएगा वो कॉलम में लिख देते हैं कि हाँ आपने इतने चक्कर मारा, इतने चक्कर मारा, जिससे उनको पता चल जाता है कि आपने कितने चक्कर मारा, पूरा किया कि नहीं किया, ठीक है। तो आपको ग्राउंड पे दौड़ाएगा। अब बात किया जाए कि ग्राउंड कैसा है, क्या खाली पैर दौड़ सकते हैं? एकदम खाली पैर दौड़ सकते हैं, खूब सुंदर ग्राउंड है। ग्राउंड उस प्रकार के है, <clears throat> एक बोलते हैं ना, सॉरी, एक बोलते हैं ना बलभिस मिट्टी, उस तरह का ग्राउंड है जिस पे सोन वगैरह नहीं झलास वलास जम जाता है, बलभिस मिट्टी मतलब मुलायम वाला मिट्टी होता है वहाँ पे, उस तरह का ग्राउंड बना हुआ है। आप अच्छे से मारिएगा, खाली पैर भी मार सकते हैं, जूता पहन के भी मार सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगा, बहुत अच्छा ग्राउंड है। अब बात आती है कि चेस्ट और हाइट कैसा लेता है, तो देखिए चेस्ट हाइट सही लेगा, कोई दिक्कत नहीं करेगा। अगर आप चेस्ट और हाइट आप उतना रखते हैं तो आपको एकदम क्वालिफाई करेगा। चेस्ट और हाइट कम कब नापता है, जब छोटी बहाली होती है, सीट कम होती है, उसमें चेस्ट और हाइट में थोड़ा दिक्कत करता है। इसमें कोई भी चेस्ट और हाइट में दिक्कत नहीं करेगा, आपको पास कर देगा, ठीक है। पूरा जानकारी मैंने दे दिया आपको, अगर कोई जानकारी रह गई हो या कुछ सवाल हो तो कमेंट करिएगा, ठीक है। धन्यवाद।